Patna में इन दिनों चोरी की वारदात काफी बढ़ गई है। ताजा मामला पटना के कदम कुआं थाना क्षेत्र का है। यहां परिवार के लोग अपने रिश्तेदार के यहां छठ पर्व मनाने गए थे। इसी दौरान घात लगाए अपराधियों ने NRI के घर में हाथ साफ कर लिया। परिजन जब घर लौटे तो उनके होश उड़ गए। बता दें कि चोरों ने जनक किशोर और रोड स्थित मर्चेंट नेवी के चीफ इंजीनियर सत्येंद्र शाह के घर का ताला तोड़कर नकदी समेत लाखों के गहने उड़ा ले गए। चोर अलमारी का ताला तोड़कर लाखों की नकदी, कीमती जेवरात, टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप और घर में लगे पर्दे और जूते चप्पल तक ले उड़े। इतना ही नहीं, चोरी करने के बाद चोरों ने उस घर में अपना ताला लगाया और फरार हो गए। परिजनों के मुताबिक कुछ ही दिन बाद उनके घर में भाई की शादी होने वाली थी, जिसमें लगभग 40 लाख के गहने खरीदे गए थे। चोर घर में रखा सारा सामान चुरा कर रफू चक्कर हो गए।
शाम को हम लोग घर बंद करके दादी के घर गए थे। सारी रात हम लोग वहीं पे थे और सुबह जब हम लोग पहुँचे तो घर बिखरा हुआ मिला, ताला बदला हुआ था, ताला खुल नहीं रहा था। और जब दूसरे रास्ते का प्रयोग करके जब हम लोग घर में आए तो घर पूरा बिखरा हुआ था। घर से 4 लाख लगभग कैश, 20 लाख के लगभग के जेवर, तनिष्क का शादी का जेवर गायब था और घर का सारा सामान, कपड़े, महंगे चप्पल जूते, टीवी, पर्दे सब कुछ गायब था। तो ये सब देखने के बाद हमने घर वालों को सूचना दिया, सभी लोग यहाँ पर आए।
लगभग कितने की चोरी है ये?
लगभग 40 से 50 लाख की चोरी है लगभग। सारा कीमती सामान जितना एंटीक्स वगैरह थे शोकेस में, कटलरी, डिनर सेट सब कुछ गायब है।
वहीं कदम कुआं थाने के सब इंस्पेक्टर राकेश कुमार सिंह ने कहा कि इस मामले में सीसीटीवी फुटेज खंगाली जा रही है। जल्द ही इस मामले में संलिप्त अपराधी गिरफ्तार की जाएगी।
हाँ, जनक किशोर रोड में जहाजी कोठी है, वहीं सत्येंद्र शाह के घर में चोरी हुई है।
हम्म हम्म
उनकी वो तो नेवी में काम करते हैं, विदेश में हैं।
हम्म।
उनकी पत्नी अपने बाल बच्चे के साथ छठ मनाने के लिए मायके गई थी। जांच पड़ताल हो रही है।
लग कितने की चोरी हुई है सर?
कितने की चोरी हुई है ऐसा तो कुछ नहीं है, लेकिन दे रहे हैं कि 4 लाख रुपया लगभग कैश था, 1 लाख का सामान है।
लगभग। चोर चोरी करने के बाद ताला भी अपना लगा कर गया, ऐसी भी खबरें आ रही है।
नहीं, ऐसी कोई लिखित बात तो नहीं दिए हैं वो।
गिरफ्तारी अब तक किसी को शक के आधार पे?
नहीं, जांच पड़ताल हो रही है, अभी तक तो गिरफ्तारी नहीं हुई है इसमें।
जिनके यहाँ चोरी हुई है, किस क्या करते थे वो? मर्चेंट नेवी से?
मर्चेंट नेवी में है, विदेश में रहते हैं।
प्रशासन की लाख कोशिशों के बावजूद अपराधी बड़ी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। जिले में बढ़ती घटनाओं से इलाके में खौफ का माहौल बना हुआ है। फिलहाल पुलिस इस मामले में गंभीरता से जांच में जुटी हुई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव की रिपोर्ट।